कंगना रनौत जो अपनी बेबाकी के लिए जाने जाती है जिनके बिंदास अंदास को देख अच्छे अच्छो गोज जलन होने लग जाती है उसी कंगना रनौत को निशाने पर लेने के लिए कई स्टार्स इंतजार में बैठे रहते हैं ये तो आप जानते ही है कि कंगना रनौत इंदिनोत सुशान्थ मामले को लेकर खुल कर बाते कर रही है कंगना ने इस दोरान कई स्टार्स पर निशाना साधा जो कि अब कंगना को लतारने में लगे है दरसर हम बात कर रहे हैं सोनम कपूर वो सोनम कपूर जो कि सुशान की मौत के बाद से ही नेपोटिसम को लेकर ट्रोल हो रही है उन्होंने हाल ही में अपने ट्विटर अकाउंट पर एक ट्वीट करते में लिखा मैंने काफी समय पहले पढ़ा था कि सुवर से नहीं लड़ना चाहिए इससे आप ही गंदे होते हैं और सुवर को मज़ा आता है जोर्ज बरनार्च शोव सोनम कपूर ने इस ट्वीट में कंगना का नाम तो नहीं लेकिन सोशल मेडिया पर लोगों को लग रहा है कि सोनम ने ये ट्वीट कंगना के लिए कि और उनकी तुलना पिग से कर दिया अब सोनम का ये ट्वीट उनहीं पर भाली पढ़ दरसत्थ सोनम के इस ट्वीट की ट्वीटर पर काफी आलोषना हो रही है और लोगों ने उन्हे ट्रोल कर दिया है एक यूजर ने लिखा है वाहिए एक दूसरे यूजर ने लिखा है You are the pig in this analogy, Sonam Kapoor. Are you worried that Rhea Thai, your official drug dealer, might name you as her client? And you can never be half the person kang-nail. Cause you are bloody little spoiled druggy, bully, pseudo-feminist. वहीं एक और उसर ने Sonam को ट्रोल करते वे लिखा है. Have you ever really gave it a thought that why people hate you so much? No, it's not because you are a star kid or a really bad actor. It's because of these words that comes out of your mouth. George Bernard toh ठीक है, but drugist लोगों के मूँ से जादा ग्यान अच्छा नहीं लगता. इसके लाबा एक और उसर ने लिखा है. If Anil Kapoor had not been there, you would have been lying in the drain like a pig. You have nothing of your own. You call yourself an actor, you don't have even your acting. You can't compete even with Kang Naas Sandal in any field. You have some existence of your own. तु देखा अपर, सोनम कपूर को Kang Naas से पंगा लेना कितना भारी पड़िया है? फिग वाली बात बोलका, सोनम कपूर ने खुद के पैरों पर ही कुलहाडी मार ली है. बता दे कि हाली में Kang Naas रनावत ने ट्वीट करते में कहा था, कि शिप सेना के नेता संजरावत ने मुझे खुली धम की दी है कि मैं मुंबई वापस ना लोटो. साथ ही, Kang Naas ने मुंबई की तुलना पियोगे यानी पाक अधिकृत कश्मीर से कर देखे. जसके बाद सही, कई स्टांस Kang Naas को निशाने पर ले रहे हैं और सोनम कपूर के ट्वीट को भी लोग इसी से जोड़ कर देख से.